कॉमन क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। तो हो सकता है कि ये क्वेश्चंस आपको शायद उतना आंसर नहीं। Good morning everyone. और 7th February है आज, और आज हम लोग बेसिकली एक रैपिड फायर करने वाले हैं, मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस जो कॉमन क्वेश्चंस नहीं है, ठीक है। तो हो सकता है कि ये क्वेश्चंस आपको शायद उतना आंसर नहीं भी पता होगा, कोई बात नहीं, अभी एग्जाम को है हमारे पास 5 दिन, तो हम लोग का कोशिश बस ये रहेगा कि अगर ये सारे कॉमन क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जाम में पूछे जाएं तो हम लोग को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, और कॉमन क्वेश्चंस के आंसर भी at least once we have seen, right. So that is the strategy and we will start the class. Till then you can share the class and also like the class. आप लोग लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि हम लोग ये जो एक साल है इसके क्वेश्चंस को डिस्कस कर लें। Very good morning. Okay, so let's start. मैं अभी थोड़ा प्रकट हो जाऊं, है ना। तो अभी हम लोग यहाँ पे यही करने वाले हैं, और आज साथ ही साथ थोड़े स्टैटिक भी हैं क्वेश्चंस, तो आप लोग बस क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में बस इसको समझिए और फिर we will see. तो it is a rapid fire, जैसे करण कॉफी विद करण में होता है ना कि रैपिड फायर में जल्दी जल्दी आंसर दिया जाता है, बस हमारे रैपिड फायर में इतना अंतर है कि हम सोच समझ कर आंसर देते हैं। तो let's start. देखिए, एक किताब है जिसका नाम है the most incredible Olympic stories. तो the most incredible Olympic stories किताब किसने लिखा है? Who is the author of this book, right? Very good morning everyone, all the students who are aspiring for exams, for their career. सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, और बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग इतना मेहनत करते हैं। और होपफुली जो स्टूडेंट CDS का प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जिनको SSB में भी बहुत अच्छा मार्क्स लाना है, वो अभी तक क्या कर चुके होंगे मेरे क्लास के पहले? क्या बोला था मैंने मेरे क्लास के पहले आपको क्या करना है? सुबह में न्यूज़पेपर आप लोगों ने पढ़ लिया होगा। कौन सा न्यूज़पेपर? दैनिक जागरण नहीं, कोई भी English newspaper. For the beginners it is Times of India, for moderate students it is Indian Express, and for pro level students the Hindu newspaper पढ़कर आपने थोड़ा कसरत कर लिया होगा, जैसे कि बॉडी को थोड़ा स्ट्रेच किया होगा, लड़कियां लड़के सब कोई थोड़ा 20 बार एक ही जगह खड़े होके जंप करना है, ठीक है। और अगर आपके पास वो है रस्सी है ना, रस्सी कूदा जाता है, तो रस्सी कूदने वाला है तो वो तो बहुत अच्छा है। और बॉडी को स्ट्रेच मतलब लिगामेंट्स और ये सब जो है थोड़ा वो लोग भी, यार जानवर भी उठता है ना तो पहले अपने बॉडी को स्ट्रेच करता है, तो हम लोग को आसकत नहीं करना है, ठीक है। चलिए, वेरी गुड। नहीं, CDS का करंट अफेयर क्यों खत्म होगा? तो देखिए इसका आंसर जैसे कि I have told you कि those questions which you have not heard but important are being asked over here. Luciano working के, ठीक है, इनके नाम है, अब नाम है तो है, तो इसका ऐसे नाम याद कर लो, वर्निक ठीक है, वर्णिक ही है, के तो नहीं इसमें, वर्णिक आप याद रखेंगे। ये the most incredible Olympic stories book है जो कि पब्लिश किया गया है नायोगी बुक्स द्वारा, ये याद नहीं रखना है। तो यहाँ पे हिस्ट्री है, पॉलिटिक्स है और स्पिरिट है। देखिए 2021 हमारा ओलंपिक का साल है, तो इसीलिए ओलंपिक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और those questions won't be common, those will be rare questions, peculiar questions. तो वही आज मैंने डाले हैं पिक्यूलियर क्वेश्चंस, ठीक है। Which institute has collaborated with the Ministry of Ayush? Ayush आपको पता है, आयुर्वेदा, योगा, औषधि, सिद्धा, है ना, to conduct a study on ashwagandha for promoting recovery from COVID-19। तो एक इंस्टीट्यूशन है जिसने अश्वगंधा के बारे में, आप लोग भी सुने होंगे, अश्वगंधा बहुत न्यूज में था, गिलोय न्यूज में था। एक गिलोय, गिलोय क्या होता है, वो पेड़ का ना वो ये रहता है, ऐसे स्टेम रहता है, तो उसको बोलते हैं कि पानी में फुला के और दूध में डाल के खाने में वो इम्यूनिटी बढ़ाता है। तो उसी तरह से अश्वगंधा। और आप लोग ने ये भी सुना होगा कि अब हम लोग आयुर्वेद से रिलेटेड जितने भी प्लांट हैं उससे रिलेटेड पेड़ बनाने, मतलब एक वन बनाने वाले हैं जो कि गुजरात में है। तो ये बताएं कौन सा इंस्टीट्यूट है? बिल्कुल ये देखिए, All India Institute of Ayurveda के साथ ये जो London School of Hygiene and Tropical Medicine है इसने किया है। कोई बात नहीं guys, you are means attempting, it is very good. बस एक क्वेश्चन का आंसर एक बार देख लो, क्या पता एग्जाम में आए तो आपको पता हो, ठीक है। तो यह हम लोगों ने ashwagandha London School of Hygiene and Tropical Medicine के साथ किया है, All India Institute of Ayurveda ने। क्लियर है गाइस कोविड-19 से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, गोल्डन वीजा पे है। तो which country has decided to issue golden visa to all doctors residing there? यहाँ पे बताएं, ये गोल्डन वीजा का मतलब समझ में आता है कि अगर कोई भी इंसान, जैसे संजय दत्त को यूएई का गोल्डन वीजा मिला है, गोल्डन वीजा यानी गोल्डन टिकट, यार उसको जब दुबई जाना है वो जाएगा, जब नहीं जाना है नहीं जाएगा, मतलब any time he can go without any visa, he is having the golden visa. तो ये कौन सा है? ये यूएई है, जहां पे उन्होंने कहा है कि golden residency service to facilitate issue of golden visa to doctors residing in UAE। तो यूएई बेसिकली अपना बहुत सारा टूरिज्म प्रमोट करना चाहता है लगता है। चले, तो यहाँ पे theme song of Olympic Paralympics game, ठीक है। तो ओलंपिक्स तो हो गया, एक पैरालंपिक्स होता है जिसमें भारत ने एक्चुअली ओलंपिक्स से ज्यादा अच्छा प्रदर्शन किया है। जब आप अवनी लखेड़ा जी के बारे में पढ़ते हैं, है ना, सुनील अंटल के बारे में पढ़ते हैं, तो वो सब क्या है, पैरालंपिक्स हैं। तो वो दिव्यांग लोग जो कि एक्चुअली नॉर्मल, मतलब कि जो दिव्यांग नहीं है उनसे ज्यादा टैलेंटेड होते हैं, उन पे एक ये लिखा गया theme song, sorry I am अटकिंग a lot. तो थीम सॉन्ग जो है ये लिखा है संजीव सिंह जी ने, जो कि खुद एक पैरालंपिक क्रिकेटर हैं। और कर दे तू कमाल ये थीम सॉन्ग, इसको याद रखिएगा। अनुराग ठाकुर हमारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर है, इन्होंने इनको लॉन्च किया है। ओके गाइस, और आपको लॉ मिनिस्टर पता है कौन है? लॉ मिनिस्टर अभी कौन है? किरण रिजिजू है ना, ये याद रखिएगा, क्योंकि बहुत लोग क्या सोचते हैं कि ये जो बिहार वाले, इनका नाम क्या था, शंकर, रविशंकर, वो अब नहीं है लॉ मिनिस्टर, ठीक है, उनके पास अभी कोई भी पोर्टफोलियो नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, who has been appointed as the prime minister of Armenia, ठीक है। तो अर्मेनिया में देखें कौन है प्राइम मिनिस्टर, इसका आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में दे दें। निकोल, आर्तुर आर्मर या अर्मेन सरकिसन। तो देखें यहाँ पे अर्मेन सरकिसन कौन है, वो प्रेसिडेंट है शायद, और निकोल पाशियान जो है ये प्राइम मिनिस्टर है और ये 2018 में ये अपॉइंट हुए थे। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है इसमें। और अर्मेन सरकिसन भी है न्यूज में, उनके बारे में बताएंगे, ठीक है, क्योंकि वो अर्मेनिया है तो उससे अर्मेन, ये याद रखिएगा, ठीक। Yes guys, see you are getting confused in option के 5 के ए और बी में, तो I have told you what is the difference, it is the prime minister and president का डिफरेंस, ठीक है। रविशंकर ने झगड़ा करके पास, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हर हित स्टोर, हर हित स्टोर यानी कि सबका हित हो, सबका भला हो, जनहित में जारी। तो ये बताएं ये जो हर हित स्टोर है ये किस स्टेट में है। थोड़ा सा अभी हम लोग ना नॉर्मल स्पीड में चल रहे हैं, लेकिन आपको पता है धीरे धीरे स्पीड बहुत जल्दी हो जाएगा, तो आप लोग भी मेरे साथ स्पीड बना के रखें और ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करें। तो यहाँ पे ये हरियाणा है, ठीक है, हरियाणा में मनोहर लाल खट्टर जी यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और हर हित स्टोर इन्होंने ही यहाँ पे लॉन्च किया है। The which High Court has recently squashed Tamil Nadu's law banning online games, ये भी था न्यूज में, ठीक है। तो ऑनलाइन गेम्स जो है ये तमिलनाडु ने कहा कि नहीं ऑनलाइन गेम्स पे बैन लगा देते हैं, लेकिन इस हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं नहीं, हम लोग क्यों ऑनलाइन गेम्स पे बैन लगाएंगे, इससे तो बच्चों का दिमाग विकसित होता है, आप लोग भी खुश हो गए होंगे। तो ये जो है मद्रास हाई कोर्ट ने कहा कि we will not ban, और एक्चुअली ये तमिलनाडु के, हाँ तमिलनाडु का हाई कोर्ट नहीं, तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने कहा था, ठीक है, कि हम लोग बैन लगाएंगे, और वहां के हाई कोर्ट ने, मद्रास के हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं हम लोग बैन नहीं लगाएंगे। क्लियर है, चलिए बढ़िया। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आप देखें which organisation has been nominated to execute the project of enhancement on digital appeal at National War Memorial. तो यहाँ पे आप आंसर बताएं, तब तक मैं और देखूं आप लोग क्या क्या कमेंट कर रहे हैं। Anything you are commenting against me or not, means you should not, but if you are. Good morning Arvind, Arvind hi, ठीक है। संदीप मोहपात्रा जी हेलो। गाइस आप लोग सेशन को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, थोड़ा सा लाइक कर दीजिए, है ना। Yes, it is a very very good morning, ठीक है। 7 तारीख है, एग्जाम भी आने वाला है, मौसम भी अच्छा चल रहा है।
अच्छा, my pronunciation is, thank you. तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि कौन सा ऐसा संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, संस्थान है, जो बोलिए, हैज बीन नॉमिनेटेड, इनको चुना गया है to execute the project of enhancement of digital appeal. ठीक है, तो डिजिटल अपील होगा नेशनल वॉर मेमोरियल पे। ये भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है जो कि डिजिटल अपील के लिए इसको चुना गया और बहुत सारा पैसा लगेगा। आप जानते हैं कि नेशनल वॉर मेमोरियल जो है यहाँ का मशाल में सारे देश का मशाल मिलाया गया है और अमर ज्योति जवान जो कि 50 साल से चल रहा था, इंदिरा गांधी सरकार में था वो बना, तो उसका मशाल भी अब नेशनल वॉर मेमोरियल के साथ मिला दिया गया है। और अभी एक होलोग्राम स्टैचू बना है जो कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस का है। बहुत जल्दी वो एक रियलिस्टिक लंबा चौड़ा सा स्टैचू बन जाएगा। चले, very good. Which of the following is the key objective of Airport Economic Regulatory Authority of India Bill 2021? तो देखिए एयरपोर्ट भी है इसमें, इकोनॉमिक भी है, रेगुलेटरी भी है, अथॉरिटी ऑफ इंडिया बिल 2021। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? बिल और एक्ट में आप अंतर समझते हैं। जब भी हमारा सेशन चलता है, जब हम लोग का पार्लियामेंट चलता है, तो उसमें ना कुछ बिल पेश होते हैं। बिल होने का मतलब है कि उसमें कुछ प्रावधान, मान लीजिए कि हम चाह रहे हैं कि ऐसा लॉ होना चाहिए, तो अगर हम सरकार में हैं, मान लीजिए अगर हम कोई मंत्री है, कोई एमपी है, कुछ भी है, सरकार के साइड है, तो उस बिल को बोला जाएगा गवर्नमेंट बिल, ठीक है। लेकिन अगर हम एक ऐसे मेंबर हैं जो कि सिर्फ एमपी है और सरकार में नहीं है और हम ऑपोजिशन पार्टी में हैं, तो उसको बोला जाएगा प्राइवेट मेंबर बिल। क्लियर है? और जब वो बिल एक्चुअली में लोकसभा से पास होता है, राज्यसभा से पास होता है, फिर प्रेसिडेंट भी साइन कर देते हैं, या फिर पहले राज्यसभा से शुरू हुआ, लोकसभा में पास हुआ और फिर प्रेसिडेंट उसको असेंट दे दिए, तो वो बिल बन जाता है एक्ट, जिसको आप कहते हैं कानून। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव है pairing of small airports with bigger airport. तो देखिए अभी अभी ये बिल जो है पास हुआ था, एक्चुअली ये मानसून सेशन का है, अभी तो क्या चल रहा है, बजट सेशन चल रहा है, ठीक है। फरवरी में बजट सेशन चलता है, फिर अगस्त में कौन सा सेशन चलता है, मानसून सेशन चलता है, नवंबर दिसंबर में आपका विंटर सेशन चलता है। दो सेशन के बीच में कितना गैप होना चाहिए, मैक्सिमम 6 महीने का गैप होना चाहिए, यानी कि 6 महीने के अंदर दो सेशंस हो जाने चाहिए मैक्सिमम। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि जो आपके छोटे छोटे एयरपोर्ट है उनको बड़े बड़े एयरपोर्ट के साथ पेयर कर दीजिए ताकि वो उनको गाइड कर सके। क्लियर है? Very good. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभी 12 मिनट हुआ है, हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 पे हैं, तो अभी हम लोग को स्पीड थोड़ा सा और इंक्रीज करना पड़ेगा ताकि 12 क्वेश्चन 12 मिनट में हम लोग 12 क्वेश्चन नंबर 12 पे रहे, राइट? क्योंकि क्वेश्चंस हमारे पास तो 100 से 100 है ना, तो इसीलिए 60 मिनट में करना है। Which Indian visual artist and illustrator has won the Eisner Award? तो ये तो आप लोग जानते हैं, ये तो आप लोग बचपन से पढ़ रहे हैं, तो आंसर बता दीजिए जल्दी से। अरविंद दोनों जगह है, अरविंद यहाँ भी है, अरविंद वहां भी है, वेरी गुड। हाँ जी, वेरी गुड, ऐसे ही एलिमिनेट करना है। जैसे देखिए इस क्वेश्चन में आपको यूनिवर्सल, जब भी आपको ना बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन दिखे और उसका स्टेटमेंट्स बहुत सारा ऑप्शंस दिखे, तो जो यूनिवर्सल होता है ना, यूनिवर्सल स्टेटमेंट आप समझते हैं, जैसे कि अगर आपका दोस्त बहुत दिमाग खा रहा है आपका, यार मेरा ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम ये प्रॉब्लम, तो तुम लोग बचने के लिए क्या कहते हो, उसको कुछ यूनिवर्सल स्टेटमेंट जो है चिपका देते हो, जैसे कि अरे honesty is the best policy, be honest, यार सच बोल दो यार, ऐसे मत करो, फ्रॉड नहीं करना चाहिए, है तो तुम लोग एकदम बाबा बन जाते हो यूनिवर्सल। तो जब भी तुम लोग को बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन दिखे, बहुत सारा ऑप्शंस दिखे, तो सोचो कि इसमें से सबसे सुंदर ऑप्शन कौन सा लग रहा है, कि एकदम अच्छा वाला फीलिंग, तो उस पर टिक कर दीजिएगा। और जब भी एक्सट्रीम ऑप्शंस दिखे, never it has happened, this is the first time, this is the only thing, तो ये सब समझ लो कि ये थोड़ा गलत है, ठीक है। ये एक ट्रिक होता है, हर जगह तो काम मतलब एक्सेप्शंस हैं, लेकिन 80% ये काम कर जाता है, ठीक है गाइज, वेरी गुड। तो यहाँ पे एस्नर जो है आनंद राधाकृष्णन, ये जीते हैं Eisner award. He is the best painter and multimedia star, interior art, और Eisner award is also known as the Oscar of comedy. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि how many medals so far India has won in athletes as Olympic. तो ये तो पुराना क्वेश्चन है तो इसीलिए आया है, खैर, लेकिन आप गोल्ड में नीरज चोपड़ा को याद रखिएगा, जैवलिन थ्रो ये करते हैं, 87.58 मीटर्स ये जो है वो किए हैं, ठीक है। और हिस्ट्री है कि आज तक हम लोगों ने सिर्फ एक ही मेडल जीता है एथलीट्स में, जब से ओलंपिक शुरू हुआ है हम लोगों ने बस एक मेडल जीता है। हाँ, अनकॉन्शियस माइंड से आता है, वेरी गुड। तो गाइज आप लोग एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। और कुछ बच्चे आ रहे हैं, कुछ बच्चे जा रहे हैं, मंदिर है ये नहीं ना। अच्छा, क्विज बोर्ड ऐड करने के लिए आप कहते हैं ग्रुप में, ठीक है, उसको बहुत जल्दी ऐड कर दिया जाएगा। What was the theme of International Day of Indigenous People? Indigenous का मतलब है स्वदेशी लोग, जो कि जनरली ट्राइब्स के बारे में कहा जाता है। एब ओरिजिनल्स अगर आप सुने, इंडिजीनियस सुने, तो ये सब समझ आएगा, ठीक है। अब देखिए कुछ ट्राइब्स है जैसे चकमा, चकमा कहाँ का ट्राइब है ये पता होना चाहिए। संथाल, संथाल झारखंड का ट्राइब है, ठीक है। फिर अगर आपको कूका पूछा जाएगा तो पंजाब का है। कुकी आंदोलन हुआ था मणिपुर में। तो ये सब छोटे छोटे ट्राइब्स है, पता होना चाहिए। रंपा ये बताइए, ठीक है। तो कुछ ट्राइब और रिवोल्ट्स पता होना चाहिए आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर है लीविंग नो वन बिहाइंड, यानी कि हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, सारे इंडिजीनियस पीपल को, and call for a new social contract, साथ में लेकर चलेंगे। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, हाँ, वेरी गुड। तो अब next question, what has been asked, यहाँ पे महावीर चक्र के बारे में पूछा जा रहा है कि कॉमोरेड, ठीक है, कसारगौड पटना शेट्टी गोपाल राव, इनको इनका निधन हुआ है, इनको महावीर चक्र मिला है किस साल? गोपाल राव जी को। चकमा अरुणाचल का नहीं है, नो, अरुणाचल का अबोर है, डाफला है, ठीक है, मिशमी है। चलिए, तो ये है क्वेश्चन का आंसर है, गोपाल राव जी को 1971 में मिला है। इसको याद रखेंगे, ये 94 इयर्स के हैं और इनका निधन हुआ 2021 में। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और महावीर चक्र इनको 1971 में मिला। क्लियर, बढ़िया। Under limited liability partnership amendment bill, how many offences under the law will be decriminalised? पूछा जा रहा है कि कितने जो यहाँ पे अपराधी हैं उनको डीक्रिमिनलाइज किया जाएगा, कितने सारे आरोपों को। ये अंडर लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप क्या है देखते हैं। तो टोटल 12 ऐसे ऑफेंसेस हैं जिनको इसके तहत इस एक्ट में डीक्रिमिनलाइज किया जाएगा, बस इतना जान लीजिए। क्लियर है, बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि Asiatic lion in which national park last remaining population of Asiatic lion is been found. तो अगर सिर्फ एक ही जगह कोई जानवर मिलता है तो उसको एंडेमिक स्पीशीज कहते हैं, एंडेमिक स्पीशीज। क्लियर, यस, बढ़िया। बहुत ज्यादा गेस वर्क हो रहा है, अरुणाचल नहीं तो मणिपुर, मणिपुर नहीं तो असम, असम नहीं तो मिजोरम। अच्छा जी, yes, it is for DSSSB JE, it is for all the exams which you will be attempting this year. तो ये गिर नेशनल पार्क है और गिर नेशनल पार्क कहाँ है? वो एशियाटिक लायन गुजरात में मिलता है, सिर्फ और सिर्फ गुजरात में मिलता है। Clear. Chief scientist of the WHO, World Health Organization, has urged the nation to prioritize reopening of school amid the COVID-19 pandemic. Who is the current chief scientist of World Health Organization? तो क्योंकि WHO Covid में बहुत ज्यादा न्यूज में रहा, तो आपसे चीफ साइंटिस्ट का नाम पूछा जा रहा है और चीफ साइंटिस्ट जो है इनका नाम है डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन। तो ये क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये इंडियन ओरिजिन की है। Doctor Soumya Swaminathan is the chief scientist of World Health Organization, जो कि बोल रहे थे कि स्कूल खोलना चाहिए या नहीं, ठीक है। Tech for inclusion, tech for inclusion का मतलब होता है किसी भी, मतलब जैसे कि शहर है, शहर में आपका टेक्नोलॉजी है, लेकिन उसको ऐसा टेक्नोलॉजी बनाना है कि वो गांव-गांव तक पहुंच सके। तो जब भी आपको इंक्लूसिव वर्ड का मतलब समझ में नहीं आए तो समझ आइए कि उसको बहुत मतलब रिमोट एरिया तक पहुंचाना, बहुत ज्यादा अंदर पेनिट्रेट करना, ठीक है। तो आप बताएं इंक्लूसिव जो है ये किस ऑर्गेनाइजेशन का है? Grameen Foundation India, GFI। Clear है? Tech for inclusions. Next question, which organization IIFL Finance has partnered with to offer innovative digital credit product to its merchant? Guys answer दीजिए जल्दी से। Very good. Aarti Faujdar, Arvind, Khushboo, Shahab, Rehan, Om Prakash, Amrit, Rajat, Shraddha, Mahesh, Ayushi, Shama, Pooja, very good. और जिनका नाम मैंने नहीं लिया अभी आप लोग आंसर दीजिए तो आपका नाम लिया जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा जगह है? ये है आपका फिनबॉक्स का बेस्ड है मर्चेंट, और IIFL यहाँ पे फिनबॉक्स का ये आंसर हो गया, ठीक है। नहीं पता है तो बस फिनबॉक्स सुन लीजिए, कहीं ऑप्शन में आएगा तो टिक कर दीजिएगा, इन्हें एक दूसरे के ऑप्शन में आए तो टिक कर दें। फिर आप देखिए RBI ने पेनल्टी दिया था 1 करोड़ रुपए का किस बैंक को, अभी रिसेंटली ये था न्यूज में। तो ये कोऑपरेटिव रैबो बैंक UA इसका नाम है, इसको 1 करोड़ का लगा था फटका। Which country has test fired the surface to surface ballistic missile जिसका नाम है गजनवी? तो ये बताएं कि ये कंट्री ने बैलिस्टिक मिसाइल इस तरह से प्रोजेक्टाइल मोशन होता है और गजनवी इसका नाम है। इसके पहले भी एक था, इसका नाम था बाबर, ठीक है। तो इस टाइप का नाम ये लोग रखते हैं, प्रियंका क्या नाम है, करीना कपूर के बच्चों जैसा। तो ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान जो है इन्होंने surface to surface air missile Ghaznavi अभी टेस्ट फायर किया है अगस्त में, इसको याद रखिएगा, गजनवी is of Pakistan. अब कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज देख लीजिए। फेसबुक ने अपना ब्रांड का नाम मेटा रखा है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, मेटा है, आपको पता ही है। उसके बाद चेन्नई मैसूर से चेन्नई वापस शताब्दी एक्सप्रेस, ये फर्स्ट IMS certified train है। IMS यानी कि इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट सिस्टम, ये पहला है ऐसा। और ये सदर्न रेलवे का ट्रेन हो गया, शताब्दी ट्रेन इसका नाम है। As well as second mail और the express train. Express train आदमी को ले जाता है और मालगाड़ी जो है वो क्या सामान को ले जाता है, ठीक है। सार्थक को इनॉग्रेट किया गया है, तो ये INS नहीं है, ये ICGS है, ठीक है। तो इंडियन कोस्ट गार्ड शिप ने सार्थक को अभी अभी अक्टूबर में इनॉग्रेट किया था, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है, हाँ जी। फिर बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5, देखिए पिछले बार I guess CDS में आपसे अग्नि प्राइम पूछा गया है, ठीक है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए, अग्नि प्राइम, अग्नि 5, और जो स्कॉर्पियन में 6 है ना, ठीक है, तो वो सब आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि अभी 5th वाला अभी रिसेंटली उसको भी लाया गया है, तो अभी हम बताएंगे। तो देखिए APJ Abdul Kalam island off और ऑनशोर मतलब समझते हैं आप, अगर लैंड से हवा सी की ओर जा रहा है तो उसको ऑफशोर कहते हैं, क्योंकि वो तो सूखा हवा होगा, उसमें पानी नहीं होगा, और सी से हवा अगर लैंड की ओर आ रहा है तो उसको ऑनशोर कहते हैं, क्योंकि उस हवा में नमी होता है और उसके कारण बारिश भी हो सकता है, तो इसीलिए ऑफशोर ऑनशोर समझिएगा। तो ये लैंड से किस तरफ जा रहा है, सी की ओर जा रहा है, है ना, तो इसीलिए ऑफ लिखा जाता है, ठीक।
अब देखिए यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस हैं। ये पूछा जा रहा है International Day of Victim of Enforced Disappearance. तो किसी को जबरदस्ती वो गायब हो गया किसी कारण से, तस्करी हो गया, ट्रैफिकिंग होता है लोगों का, तो उस साल वो कौन सा दिवस हम लोग मनाते हैं? हम लोग 30 अगस्त को उनको याद करते हैं और उनके लिए अवेयरनेस करते हैं कि अगर आपके आसपास अचानक से कोई गायब हो जाए, खासकर कोई बच्चा, तो आपको अवेयरनेस क्रिएट करना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए, चुपचाप नहीं रहना चाहिए। Which country has passed the world's first law to force tech companies to offer alternative payment system? तो देखिए यहाँ पे ऑल्टरनेटिव पेमेंट सिस्टम है, ये बताइए। Yes guys, don't get demotivated if you don't know the answer, you just मतलब एक बार सुन लो, डे में कंफ्यूजन होता है, ठीक है, कोई बात नहीं, एक जगह आप नोट डाउन कर लीजिए और I am sure कि अगर ऑप्शन में आएगा तो आप उसको टिक कर लीजिएगा। एग्जाम के पहले लगता है कि मैं भूल रहा हूँ या मैं भूल रही हूँ, मुझे नहीं याद आ रहा है, लेकिन एग्जाम के समय सब सही हो जाता है, ठीक है। Yes, now the next question is कि यहाँ पे बताएं आंसर क्या है। तो ये साउथ कोरिया ने क्या किया है कि world's first law to force tech giants such as Google and Apple to offer alternative payment system on their app store. तो ये बोल रहा है साउथ कोरिया कि इन लोगों को ऑल्टरनेटिव पेमेंट सिस्टम देना चाहिए। You breathe life, ठीक है, you breathe life जो है ये बताएं कि the world's first plant based smart air purifier, ये कौन से इंस्टीट्यूशन ने डेवलप किया है? Smart air purifier plant based है ये, ठीक है। तो ये जो है ये आईआईटी रोपड़ है। आईआईटी रोपड़ कहाँ है? पंजाब में है आईआईटी रोपड़। क्लियर, बढ़िया। फिर आप देखेंगे व्हाट, अच्छा वैसे रोपड़ आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी वो वर्ड था, पता है ना। फिर who is the head of the committee set up to review the existing guidelines of journalist welfare scheme? तो जर्नलिस्ट के लिए, क्योंकि आप जानते हैं अभी अभी एक जर्नलिस्ट है ना जिनका अफगानिस्तान में निधन हुआ, क्या नाम था उनका, याद है? दानिश सिद्दीकी। तो उनके लिए वेलफेयर स्कीम्स लाया गया है, तो कौन उस कमेटी के हेड है? अशोक टंडन जो है इस कमेटी के हेड है और हेडेड बाय प्रसार भारती के बोर्ड के मेंबर हैं ये। प्रसार भारती आप जानते होंगे, तो अशोक टंडन है ये। अब आप बताएंगे कि who is the first Indian women to win 2 medals in Paralympic Games. तो पहली जो भारतीय है वो बताएं कौन है, वो भी महिला, जो कि पैरालंपिक्स गेम में 2 मेडल जीती हैं। इनका नाम क्या है? तो ये है अवनी लखेड़ा जी, और ये क्या करती हैं? शूटिंग, है ना। तो शूटिंग करती हैं अवनी लखेड़ा जी और इन्होंने 2 मेडल जीता है पैरालंपिक गेम्स में। India along with which country has announced $1.2 billion package for finance to Asia green growth? तो हम लोग क्या चाह रहे हैं, देखिए इस बार हमारा 21.71% का टोटल कवरेज है ट्री और फॉरेस्ट। तो पहले कितना था? 21.67%। कैसे पता चला कि इतना बढ़ गया? Indian state of forest report आया 2021 का था, लेकिन इस साल आया 2020 में, इसके पहले 2019 में आया था। बाइनियल होता है, हर 2 साल पे आता है। तो हम लोग एशिया में यूनाइटेड किंगडम के साथ मिलकर हम लोग कुछ पैकेज अरेंज किए हैं जिससे हम लोग ग्रीन ग्रोथ को प्रमोट करेंगे। सिम्बेक्स एक मेरीटाइम एक्सरसाइज है। सिम्बेक्स हम बार बार पूछते हैं, आप बताएं कि हम लोग ये जो मेरीटाइम एक्सरसाइज है वो सिंगापुर और किस कंट्री के बीच होता है, तो वो हमारे देश के बीच होता है, इसीलिए हम पूछ रहे हैं सिम्बेक्स, है ना। फिर बहलेर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड, देखिए तो बहलेर जो लोग टर्टल को बचाने के लिए काम करते हैं उनको कंजर्व करने के लिए उनके लिए एक अवार्ड होता है। आपको टर्टल और टॉर्टोइज में अंतर पता है ना? टर्टल वाटर में रहता है, टॉर्टोइज जो है वो आपका लैंड पे रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे और जब टर्टल गड़ी माथा बीच में आते हैं उड़ीसा में, ये बहुत बार हम बता चुके हैं, तो वो एक साथ बहुत सारे अंडे देते हैं और उसको हम लोग अड़ीबादा कहते हैं, ठीक है। और वो टर्टल कौन से होते हैं? ऑलिव रेडले टर्टल होते हैं। और क्या ऑलिव रेडले टर्टल जो है वो मांसाहारी है? तो हाँ, वो शाकाहारी नहीं, और ये सबसे छोटे टर्टल होते हैं। क्लियर है? तो अंडर ये आपको पता चल गया, शैलेंद्र सिंह जो है इनको बहलेर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड मिला है। और ये bringing 3 critically endangered turtle, तो 3 तरह के जो टर्टल हैं वो ब्रिंक ऑफ एक्सटेंशन पे हैं, उनको बचाने के लिए अवार्ड मिला है। कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि LIC housing finance limited के साथ पार्टनर करके to provide home loan product to offer 4.5 crore customers. तो ये बताएं कौन सा ऐसा बैंक है guys? Till then I am seeing all your comments, very good answers I am getting, excellent. Yes, PDF मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, क्लास के बाद आपको PDF मिल जाएगा। You can like the session and share the session as well. Till then session को लाइक और शेयर नहीं करते आप लोग? लाइक करना होता है ना सेशन को, वरना टीचर को कैसे पता चलेगा कि सेशन पसंद आ रहा है नहीं पसंद आ रहा है। टीचर सोचते रहेंगे कि पसंद है, चेंज करना है नहीं करना है। You give us our guide, मतलब direction, we also give you our direction. तो ये है कौन सा? नहीं, SBI नहीं है गाइज, ये इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है, ठीक है। और ये LIC के साथ ये प्रोवाइड कर रहा है स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप, ताकि होम लोन को to over 4.5 crore customers, ठीक है। तो ये इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है। National small industry corporation NSIC, देखिए यहाँ पे किसी का बैंक का भी एग्जाम होगा ना तो वो भी क्लियर हो जाएगा, ये सब क्वेश्चन है। तो ये पार्टनरशिप कर रहे हैं किसके साथ, ताकि ये MSME को सपोर्ट करें, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज, जो कि हमारे देश के 90% एम्प्लॉयमेंट के लिए मतलब जिम्मेदार हैं, रिस्पॉन्सिबल हैं, और 40% एक्सपोर्ट के लिए भी। तो it is a good thing. तो HDFC bank है जो नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री कॉर्पोरेशन के साथ MSME को स्ट्रेंथन करने के लिए बात कर रहा है। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे नॉर्थ कोरिया ने एक hypersonic missile you understand, transonic होता है जब स्पीड ऑफ साउंड के बराबर होता है, हाइपरसोनिक होता है जब स्पीड ऑफ साउंड से कम होता है कोई मिसाइल का स्पीड, और सुपरसोनिक तब होता है जब एक्चुअली बहुत ज्यादा होता है, लेकिन अगर 5 गुना से भी ज्यादा है किसी मिसाइल का स्पीड साउंड से तो उसको हाइपरसोनिक कहते हैं। क्लियर है? तो यहाँ हुआ सॉन्ग 8 नॉर्थ कोरिया ने अभी टेस्ट फायर किया है। ये सब हम थोड़ा रिवाइज करवा रहे हैं आपको। NBA national basketball association के ब्रांड एम्बेसडर जो है उनका नाम है रणबीर सिंह। नहीं नहीं, आता ही नहीं है का बात नहीं है, एक दिन बस हम आपको ऐसे क्वेश्चंस देना चाहते हैं जो एक्चुअली आप सोचें कि ये इसका मतलब क्या क्वेश्चन है, क्या आंसर है, बस आपको याद करना है, कुछ सोचना नहीं है, ठीक है। एकता दिवस हम लोग 31 अक्टूबर को मनाते हैं, राष्ट्रीय एकता दिवस। ये आपका हमारे iron man of India Sardar Vallabh Bhai Patel ji के बर्थ एनिवर्सरी के लिए होता है। Uttarakhand gets country's large aromatic garden, तो पूरे देश में सबसे बड़ा एरोमेटिक क्या होता है जिससे बहुत अच्छा सुगंध आए, ठीक है। वैसे organic compounds are also aromatic. आप एक कंपाउंड सुने होंगे उसका नाम, ये बेंजीन रिंग जो होता है ना वो उसको एरोमेटिक रिंग्स भी कहते हैं, तो उससे अच्छा स्मेल आता है। फिर आप देखिए हिरोशिमा में न्यूक्लियर बॉम्ब अटैक हुआ था, उसके सर्वाइवर बच गए, उनका नाम है सुनाओ शुबोई, ठीक है। इनका जो बच गए उनका अब निधन हो गया है। फिर दुनिया का largest hydrogen fuel cell ये कहाँ पे बना है? ये साउथ कोरिया में बना है। Hydrogen is the only element which do not have any neutron. तो अगर पूछा जाए कि कौन सा एलिमेंट में न्यूट्रॉन नहीं होता है तो वो हाइड्रोजन है। कर्नाटका जो है हमारे देश में सबसे ज्यादा अच्छा स्टेट है जो कि एनर्जी इफिशियंसी करता है, ठीक है। स्टेट एनर्जी इफिशियंसी इंडेक्स जो है ये कर्नाटका का है। फिर एक किताब लिखा गया है the journey of Indian cricket from 1947, ये ऑथर किया गया है अयाज मेनन द्वारा। क्लियर है? बढ़िया। हाँ, बच गए। न्यूक्लियर अटैक हुआ था ना, ये जो एटॉमिक बॉम्ब गिरा था, ठीक है, लिटिल बॉय फैट मैन, तो वहां पे वो यूएसए ने जो जापान में ये सब गिराया तो उससे वो सरवाइव कर गए थे, बच गए थे और उनका ही अभी निधन हुआ है, ठीक है। यस, इंटरपोल के अभी प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो ये यूएई के हैं, अहमद नसीर अल राइजी इनका नाम है। इंडिया का कौन सा बैंक है जिसने पीवीसी जिससे पाइप बनता है, पॉलीविनाइल क्लोराइड कहते हैं इसको, है ना, तो पीवीसी प्लास्टिक लॉन्च किया है एचएसबीसी से। वैसे आप लोग को बेंजीन का फॉर्मूला पता है क्या? बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है?
या फिर उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, किसी को पता है बेंजीन? ये भी कभी कभी पूछा जाता है एग्जाम्स में, तो इसीलिए हम सोचे कि आपसे पूछ लें। तो यहाँ पे देख लीजिए ये कौन सा बैंक है, HSBC है, जो कि यूज प्लास्टिक से अपना क्रेडिट कार्ड बनाएगा। हर्बल फेस्टिवल हम लोग पहली बार जम्मू कश्मीर में मना रहे हैं। यस। फिर मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने बोला कि वैक्सीन को बनाइए 2021 का word of the year, Merriam Webster dictionary. ठीक है, C6H6 सबको पता है। कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको नहीं पता है बेंजीन के बारे में कुछ, तो हम बता दें थोड़ा सा सिंपल वे में। कोई ऐसा स्टूडेंट है? अच्छा, कॉमर्स स्टूडेंट है तो बिल्कुल आपको नहीं पता होगा, लेकिन कॉमन साइंस में पूछा जाता है ना बेंजीन। हाँ ओके, तो देखिए रिंग होता है उसके बीच में। ओके वेरी गुड, सबको पता है यार। तो तुम लोगों को तो रेजोनेंस के बारे में भी पता होगा कि बेंजीन का रेजोनेंस होता है। यहाँ पे तब तक आप बताएं कि South Korea to get first floating city by 2050। अच्छा, ये जसप्रीत बुमराह के पास ही हम बेंजीन बना देते हैं, ठीक है। ठीक है, कार्बन का ना एक प्रॉब्लम है। कार्बन का प्रॉब्लम क्या है कि कार्बन का एटॉमिक नंबर है 6, तो उसका जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो होता है 2 4। अगर मान लीजिए लास्ट में कभी भी ऐसा नंबर हो जो कि 1 2 और 3 है, तो ये सब मेटल्स होते हैं जो एक इलेक्ट्रॉन दे देगा अपना, ये 2 इलेक्ट्रॉन दे देंगे, ये 3 इलेक्ट्रॉन दे देंगे, तो ये 1+ हो जाते हैं, ये 2+ हो जाते हैं, ये 3+ हो जाते हैं, ठीक है। और कभी कभी क्या होता है कि कुछ ऐसे एलिमेंट्स मिलते हैं जैसे कि नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, फ्लोरीन है, जिसके एटॉमिक नंबर में लास्ट में होते हैं 5, ठीक है, उसके बाद 6 और 7। तो ये क्या करते हैं, ये एक 3 इलेक्ट्रॉन ले लेंगे। तो सबका मेन मोटिव है कि लास्ट में 8 बनाना है, तो इसमें भी 8 हो जाएगा। तो ये 3 इलेक्ट्रॉन लिए तो ये 3- हो जाएंगे, ये 2 इलेक्ट्रॉन लेंगे तो ये एक्चुअली 2- हो जाएंगे और यहाँ पे भी 8 हो जाएगा। ये एक ही इलेक्ट्रॉन लेंगे और 8 बन जाएंगे और ये 1- हो जाएंगे। तो जो इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करते हैं वो मेटल होते हैं और वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं वो नॉन मेटल्स होते हैं, वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं। मेटल्स जो हैं वो सॉलिड होते हैं except mercury which is liquid at room temperature, और नॉन मेटल्स जो हैं वो सॉलिड एंड गैस होते हैं except bromine which is also liquid. ठीक है, इतना तो समझ में आ गया। लेकिन कार्बन क्या करेगा, इसका तो प्रॉब्लम ही अलग है। कार्बन का क्या प्रॉब्लम है, कार्बन का प्रॉब्लम है 1 2 3 नहीं है लास्ट में, 5 6 7 भी नहीं है, तो कार्बन क्या करता है, 4 बॉन्ड बनाता है। ठीक है, तो ये हमेशा 1 2 3 4 बॉन्ड्स बनाते हैं। बेंजीन क्या सा बनता है, बेंजीन में ऐसे 6 कार्बन होते हैं, है ना, और 6 कार्बन एक दूसरे से एक एक करके बॉन्ड बना लेंगे। ठीक है, अब क्या हुआ, कार्बन को तो टोटल कितना बॉन्ड बनाना है, 6 बॉन्ड बनाना है, मतलब 4 बॉन्ड बनाना है, है ना। तो 4 बॉन्ड बनाना है, उसी को आप क्या बोलते हैं, कैटिनेशन बोलते हैं। तो ये कार्बन इसके साथ बॉन्ड बना लिया, ये कार्बन इसके साथ बॉन्ड बना लिया, ये कार्बन इसके साथ बॉन्ड बना लिया। ठीक है, अब क्या करेगा, अब इस कार्बन के पास कितना बॉन्ड है, 1 है, 2 है, 3 है, इसको एक और चाहिए, तो जहां पे कुछ नहीं वहां पे हाइड्रोजन, तो हम लोग यहाँ यहाँ इसको हाइड्रोजन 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 लगा देते हैं, ठीक है। तो अब आप देखिए बेंजीन में क्या होता है, एक हेक्सागन बनाए और ऑल्टरनेटिव में हम लोग डबल डबल बॉन्ड बना लिए और साथ में एक एक हाइड्रोजन लगा लिए, तो इसको बोलते हैं C6H6। तो कभी कभी जनरल साइंस में इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बेंजीन रिंग बोलेंगे, ठीक है। और कभी ये टूट टूट के फिर ये गोल गोल घूमते रहते हैं ये बॉन्ड, तो जब ऐसे दिख रहे हैं तो कभी ऐसा भी होगा कि ये यहाँ यहाँ और यहाँ बॉन्ड बना रहे हैं, तो बस आपको याद रखना है ये कुछ इस टाइप का है, ठीक है। चलो, जसप्रीत बुमराह जो है ये 900 टेस्ट विकेट ले लिए हैं, ये आप याद रखेंगे। फिर आप देख सकते हैं मोहम्मद शमी जो है वो 11th Indian bowler बन गए जो कि 200 टेस्ट विकेट ले लिए हैं। संजय अरोड़ा जी का नाम याद रखिएगा, ये ITBP के एडिशनल SSB तो ये थे ही एडिशनल चार्ज, लेकिन ये DG बन गए हैं, डायरेक्टरेट जनरल। फिर भारतीय आर्मी ने, इंडियन आर्मी ने क्वांटम लैब बनाया है। क्वांटम लैब कहाँ पे, MCTE के लिए बनाया है, military headquarter of war. Clear है। चलिए उसके बाद आप देख सकते हैं एक किताब लिखा गया है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, ये नवदीप सिंह गिल जो है ये बुक को लिखे हैं। अच्छा, एक और चीज आप लोगों को ये पता है कि NaCl जो है वो किस टाइप का बॉन्ड बनाता है, और अभी जो हम बेंजीन रिंग बोले हैं उसमें कौन टाइप का बॉन्ड है? तो दो तीन एक्चुअली बॉन्ड है। आप लोग कॉमन जो जनरल साइंस में जो पढ़ेंगे उसमें दो टाइप ऑफ बॉन्ड पढ़ेंगे, तो आप लोग बता सकते हैं कि कौन कौन से दो टाइप ऑफ बॉन्ड्स होते हैं? MS Dhoni का first look from graphic novel Atharva जो है आ गया है। तो MS Dhoni है ये, अथर्व जो इनका किताब एक रिलीज हुआ है, ग्राफिक नॉवेल है, उसमें इनका ये फर्स्ट लुक है, ठीक है। NaCl iconic bond बनाता है, ठीक है, जिसको हम लोग इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी कहते हैं, बढ़िया। और एक होता है covalent bond. What is the difference between electrovalent bond, ionic bond and covalent bond? तब तक आप ये जान लीजिए, JNU के जो वाइस चांसलर इनका नाम है M Jagdesh Kumar, ये न्यू चेयरमैन ऑफ UGC बन गए हैं। Ionic and covalent bond, I am getting the answers. Okay, तो देखिए जो बच्चों को नहीं पता है उसको एक बात हम बता दें बस कि हम बोले कि या तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है जो कि नॉन मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल क्या करते हैं, नेगेटिवली चार्ज हो जाते हैं इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके, और कभी कभी क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करके मेटल्स जो है पॉजिटिवली चार्ज हो जाते हैं। तो जब एक्सेप्ट या डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है तो हम लोग उसको क्या कहते हैं, हम लोग उसको इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं।
ठीक है। तो मान लीजिए कि अगर A है, A के पास लास्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है और B जो है उसके लास्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन है, तो B क्या करेगा, A को इलेक्ट्रॉन दे देगा और ये 8 हो जाएगा, और इसके भी मतलब लास्ट में तो ऐसा कुछ होगा ना 2 8 1, तो इसके भी लास्ट में 8 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का रिसीविंग एंड डोनेशन हो रहा है, तो ये इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड होंगे। लेकिन कार्बन क्या करता है, ये इस तरह का बॉन्ड बनाता है, तो इससे क्या होता है, ये ना यहाँ पे शेयर कर रहा है इलेक्ट्रॉन, तो the sharing of electron is known as covalent bond और the donation of electron और accepting electron is known as electrovalent bond, जिसको हम लोग आइकॉनिक बॉन्ड, आयोनिक, आइकॉनिक नहीं, आयोनिक बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। आयंस आप समझते हैं, तो ये सब आयंस बन जाते हैं, क्लियर है। ये ज्यादा स्ट्रांग होता है और ये थोड़ा वीक होता है। तो ये कॉमन सा क्वेश्चन है कि H2O जो कि आपका पानी है, क्योंकि यहाँ आपको बहुत पानी दिख रहा है ना, तो H2O में कौन सा बॉन्ड होता है, तो H2O में शेयरिंग होता है शायद, है ना, तो शेयरिंग बॉन्ड होता है, इसीलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं। तो क्या H2O में शेयरिंग होता है या फिर यहाँ पे डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, वो आप लोग बताइएगा। इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है वहां पे या आपका कोवेलेंट होता है, आयनिक होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सोचिए, हम आपको दो ऑप्शन दे रहे हैं कि जैसे ये हाइड्रोजन है, ठीक है, हाइड्रोजन के लास्ट में एक इलेक्ट्रॉन होता है और ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के लास्ट में 6 इलेक्ट्रॉन होता है। ये उन बच्चों के लिए जो कि जिनका ज्यादा हार्डकोर साइंस है, इस तरह से 6 इलेक्ट्रॉन होता है। तो आप हमको ये बताइए कि शेयरिंग होता है या फिर आपका डोनेशन होता है, किस टाइप का बॉन्ड होता है आपके पानी में? H2O है ना, सॉरी, तो H2O बताइए किस टाइप का बॉन्ड होता है आपका पानी में? शेयरिंग होता है, मतलब इस तरह से यहाँ पे शेयरिंग कोवेलेंट होता है, या फिर ये भी हाइड्रोजन अपना बॉन्ड दे देता है और ये भी हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन दे देता है, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड होता है। अच्छा, यानी कि आप कोऑर्डिनेट बॉन्ड का बात कर रहे हैं। कभी सोचे गौर से कि जब यहाँ पे H है, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे H है, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन के पास 6 इलेक्ट्रॉन है, तो ये इलेक्ट्रॉन देगा या शेयर करेगा, ये सोच के हमको बताइएगा, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, तेलुगु का एक शॉर्ट फिल्म है स्ट्रीट स्टूडेंट, इसको NHRC में शॉर्ट फिल्म अवार्ड में कंपटीशन में ये जीत गया है। नीरज चोपड़ा को Lawrence world breakthrough year of the मतलब साल का अवार्ड मिला है। Guys, why are you confused in such a simple सा क्वेश्चन?
IUCN designated Aravalli, Aravalli में एक पहाड़ है जिसका अरावली पहाड़ ही है, ठीक है। तो ये राजस्थान हरियाणा को टच करता है। हरियाणा में गुरुग्राम 2022 में इसको अरावली बायोडाइवर्सिटी प्लांट पार्क के नाम पे बोला गया, IUCN ने कहा है। RBI ने लाइसेंस कैंसिल कर दिया है नासिक इंडिपेंडेंट कोऑपरेटिव बैंक का। अभी तक कंफ्यूजन हो रहा है, सोचो, ठीक है, अभी नहीं पूछ रहे हम आपसे पूछेंगे या CDS के क्लास में पूछेंगे, ठीक है, 5 बजे होता है ना क्लास, तो वहां पे पूछेंगे आपसे कि कौन सा बॉन्ड है ये। अब देखें क्वेश्चन समझ गए ना, क्वेश्चन है कि H2O जो है इसमें आयोनिक बॉन्ड होता है या फिर कोवेलेंट बॉन्ड होता है। और जो बहुत बेसिक स्टूडेंट्स हैं उनको ये पता होना चाहिए कि केटायन क्या होता है और एनायन क्या होता है। तो इतने देर से हम क्या बोल रहे हैं कि कोई इलेक्ट्रॉन देता है, कोई इलेक्ट्रॉन लेता है। जो इलेक्ट्रॉन देता है वो पॉजिटिवली चार्ज बन जाता है और जो इलेक्ट्रॉन लेता है वो नेगेटिवली चार्ज बन जाता है। तो जो इलेक्ट्रॉन लेगा उसको आप एनायन बोलेंगे और जो इलेक्ट्रॉन देगा उसको आप केटायन बोलेंगे। For example sodium plus charge बन जाता है तो वो केटायन कहलाएगा और क्लोरीन जो है वो माइनस चार्ज बनता है तो वो एनायन कहलाएगा, ठीक है। केटायन जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं और वो कैथोड की तरफ जाते हैं जो कि नेगेटिवली चार्ज रॉड है, जैसे कि बैटरी में होता है ना, एक निकला रहता है कैथोड एनोड, और एनायन जो है वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं इसलिए वो एनोड की तरफ जाते हैं जो कि एक पॉजिटिवली चार्ज रॉड है, ठीक है, बैटरी का रॉड होता है। तो जिस तरफ उसका ऐसे पिंग निकला होता है वो एक होता है और एक जो पीछे आता है, तो इसमें एक पॉजिटिव होता है एक नेगेटिव होता है। तो जो भी पॉजिटिवली चार्ज है वो कैथोड की तरफ जाते हैं जो कि नेगेटिवली चार्ज रॉड है, और जो कि नेगेटिवली चार्ज है वो एनोड की तरफ जाते हैं जो कि पॉजिटिवली चार्ज रॉड है। तो ए जो है वो ए की तरफ जाता है, सी जो है वो सी की तरफ जाता है। क्लियर? यस। तो I am also teaching you chemistry साथ साथ। चलें तो इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे daily current affairs में कि यूपीआई सेफ्टी अवेयरनेस मंथ कब मनाते हैं? फरवरी में मनाते हैं, ठीक है। चंडी मतलब क्यों हम साथ साथ तुमको केमिस्ट्री भी पढ़ा रहे हैं इसीलिए तो हम चाहते हैं ना एक्चुअली कि आप लोगों को सब पता चल जाए। देखिए यहाँ पे भी असलम खान को भी कंफ्यूजन हो रहा है, तो बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है ना, तो सोचिएगा बताइएगा। आइकॉनिक बॉन्ड होगा, हाइड्रोजन अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करके स्टेबल हो जाता है और ऑक्सीजन 2 इलेक्ट्रॉन लेके। बच्चा तो अच्छा, मतलब तुम कह रहे हो कि हाइड्रोजन जो है वो दोनों अपना अपना एक इलेक्ट्रॉन देके और ऑक्सीजन को दे देता है ना। हम कुछ याद नहीं रखते हैं, हम सिर्फ समझते हैं, साइंस कभी याद नहीं रखा जाता है, ठीक है, it is science. तो अब देखिए world games athlete of the year award ये PR Sreejesh को मिला है। फिर एंटोनियो कोस्टा जो है ये इनको री इलेक्ट किया गया है प्राइम मिनिस्टर। कहाँ के ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं? ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं स्पेन या पुर्तगाल? एक्चुअली क्या होगा, स्पेन या पुर्तगाल होगा, बताइए।
हमको भी कंफ्यूजन हो गया, देखिए हमको याद नहीं रहता है। चलिए तो अब इसको एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, स्पेन है या पोर्तुगल है। I guess it is Spain, still you confirm once, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताएं। Next question, theme of 30th National Commission for Women Foundation. ये सारे नए current affairs हैं जो आपके एफकैट में तो नहीं आएंगे स्टिल। तो यहाँ पे थीम क्या है, she the change maker, ये आ सकता है। देखिए क्या हुआ था 30 साल पहले, आज से 1992 में एक कमीशन बना था, नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, तो उसका फाउंडेशन दिवस हम लोग मना रहे हैं और she the change maker इसका इस साल का थीम है। उन्नति हुड्डा इनको represented the country in which game to win gold. तो उन्नति हुड्डा गोल्ड जीती हैं और ये बैडमिंटन में हमारे देश को रिप्रेजेंट की हैं। अच्छा it's Portugal, ठीक है, it's Portugal, ठीक है। कोस्टा जो है वो पोर्तुगल के बने हैं। If you are damn sure then I trust you. तो ये देखिए फिर the chairman of LIC whose term has been extended. तो LIC में किसका टर्म एक्सटेंड हो गया है, ये MR Kumar है, पहले भी यही थे अभी भी यही है। Iqbal Singh Kingra who passes away, ये कौन थे किंगड़ा जी? तो इकबाल सिंह किंगड़ा ये एजुकेशनलिस्ट थे। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे ओडिशा बेस्ड नीलाचल इस्पात निगम, इस्पात मतलब होता है स्टील। आप लोग ये भी बताइएगा स्टील is an alloy है ना। एलॉय क्या होता है, जब एक से अधिक एलिमेंट से कोई चीज बना होता है। I am not telling metal, I am telling element, क्योंकि स्टील में कार्बन भी होता है। तो स्टील जैसे एलॉय है, तो आप हमको दो तीन एलॉय के बारे में बताइएगा, ब्रॉन्ज, ब्रास है ना, और स्टील, और क्या होता है, ठीक है यही सब है। तो यहाँ पे आप बताएंगे कि ये तीनों जो है वो किस किस मेटल से बने हुए हैं, क्लियर है। तो यहाँ ये आंसर क्या हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा टाटा ग्रुप, ठीक है। General Manoj Pande, lieutenant general Manoj Pande ये बन गए हैं new vice chief of army staff. इसके पहले कौन थे, तो CP Mohanty थे। यस गाइस, आप लोग सेशन को थोड़ा सा लाइक और शेयर कर दीजिए। और देखिए जिसको भी ना इस तरह से बेसिक्स में कुछ भी प्रॉब्लम है, जैसे कि लग रहा है कि मैम current affairs भी है, साथ साथ आप हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी का भी बता रही हैं कि सिलेबस बहुत लंबा चौड़ा है, साइंस भी है, तो हम लोग इसका प्रिपरेशन कैसे करेंगे? तो वो नहीं करना है। मतलब एक होता है ना कि बहुत ज़्यादा मटेरियल ले लें और फिर उसमें डूब जाएं और फिर मतलब सेल थ्रू ना करना है तो उसमें डूबना नहीं है। तो मेन चीज़ होता है कि आपको अपना सिलेबस पता होना चाहिए, इंटैक्ट एकदम सिलेबस पता होना चाहिए, और 10 साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एकदम मतलब पता होना चाहिए कि ये जो है ना टॉपिक, इससे ऐसा क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तब आप बहुत अच्छे से एलिमिनेट कर पाएंगे कि यार इससे ना ये थोड़ा मैम बहुत टफ बना के पूछ रही है, ऐसा तो आता ही नहीं है, तो उससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा। तो हमेशा सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ये दो चीज होता है जिससे कोई भी स्टूडेंट एग्जाम क्वालिफाई कर सकता है। तो ये दो चीज आपको पता होना चाहिए और एक सही गाइडेंस।
टीचर जो है वो सिलेक्शन नहीं दिलाता है, वो बस आपको गाइड करता है। कोई भी, जैसे कि अर्जुन जो है वो महाभारत जीते थे ना, कृष्ण क्या किए थे, उनको गाइड किए थे, तो उस टाइप का गाइडेंस आपको मिलता है हमारे द्वारा अड्डा247 डिफेंस। तो यहाँ पे आपको गाइडेंस मिलता है सीडीएस एग्जाम के लिए, और सीडीएस में आपको एक्चुअली गाइडेंस का जरूरत है क्योंकि ये ना एफकैट से थोड़ा टफ होता है, यूपीएससी लेती है सीडीएस का एग्जाम। तो सीडीएस के लिए अगर आपको गाइडेंस चाहिए तो I am always available and all our team, Jivesh sir, Gopal sir, Priya ma'am, Niharika ma'am, सारे लोग आपके लिए अवेलेबल हैं, science, English, maths, GK, GS. तो आप लोग शौर्य 2.0 बैच में जल्दी से एनरोल हो जाइए, that is the thing I want to tell. चलें, तो India first of its kind project mixing hydrogen into natural gas system come up with, तो ये इंदौर में है, ठीक है। Brass is equal to copper plus zinc and bronze is equal to copper plus tin, ये विशाली कह रही है, ओके। हाँ, green hydrogen is just the thing कि हाइड्रोजन को यूज करेंगे ताकि हम लोग एनवायरनमेंट को कम पोल्यूट करें, ठीक है। फिर आप देखें कि which bank has got all approval for setting up a bad bank. Bad bank यानी कि उनको बहुत सारे एनपीएस मिल रहे हैं, तो ये एसबीआई है। साइंटिस्ट ऑफ, हाँ, और स्टील भी बताओ वैशाली, सही बात है। आईआईटी खड़गपुर के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने डेवलप किया है एक पोर्टेबल डिवाइस। पोर्टेबल डिवाइस आप समझते हैं, जैसे आपका मोबाइल जो है ना वो पोर्टेबल है, लेकिन जब पहले बचपन में लैंडलाइन लगता था तो वो पोर्टेबल नहीं था क्योंकि उसमें तार रहता था, वो तार आप एक जगह से कहाँ कहाँ ले जाइएगा, तो जो चीज़ आप एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं वो पोर्टेबल होता है। टू डिटेक्ट which disease, तो कौन से डिजीज के लिए है ये? ओरल कैंसर के लिए है, ठीक है। फिर आप बताएं कि researcher of which country has discovered a new type of corona virus. ये सुन रहे हैं बहुत ज्यादा वो है, फेटल है, लोगों को मार देता है ये कोरोना वायरस। तो नियोकोव है ये। नियोकोव जो है ये कहाँ पे है गाइस? ओके, हाँ, हम असलम आइकॉनिक बोले थे बार बार, सॉरी, वो आयोनिक है। पोर्टुगल आप आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड। हाँ, अरावली नहीं अदावली है, ओके। तो यहाँ पे ये चाइना है, हाँ चाइना ही करता है ये सब काम। सेहत स्कीम, ये पूछा जा सकता है कि घर घर तक मेडिसिन डिलीवर करने के बारे में बात हुआ जा रहा है सेहत स्कीम में। ये स्कीम किस मंत्रालय के अंदर आता है? ये स्कीम आता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर। हाँ डिफेंस है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ये सब नहीं, ये कंफ्यूज मत करिएगा।
इकोनॉमिक सर्वे आया है, ठीक है, 31 जनवरी को इकोनॉमिक सर्वे आता है और 1 फरवरी को क्या आता है, बजट। तो इस बार का जो इकोनॉमिक सर्वे है उसका थीम क्या है? स्टील में चार मेटल है, कंफ्यूजन है थोड़ी। अच्छा, तो ये एजाइल है। एजाइल का मतलब होता है ना कि जो लोग बहुत वल्नरेबल सेक्शन है, जैसे कि हमारे स्ट्रीट वेंडर्स हैं, छोटे छोटे शॉप्स लगाते हैं, आपके यहाँ जो हेल्पर हैं, वो लोग कौन है, बहुत एजाइल है। अगर आप उनको सपोर्ट नहीं करिएगा तो उनको बहुत सारा प्रॉब्लम हो जाएगा, है ना। तो हमारा देश ये चाहता है कि हम लोग उनको सपोर्ट करें और हम भी आपको क्या करना चाहते हैं, सपोर्ट करना चाहते हैं, क्योंकि आप लोग भी बहुत एजाइल ब्रेन के हैं। अभी के टाइम में ना वो कच्चा मिट्टी वाला घड़ा है, तो कोई भी गलत कंसेप्ट मत पढ़िएगा कभी भी। कंसेप्ट हिस्ट्री में भी है, ज्योग्राफी में भी है, एक बार गलत कंसेप्ट दिमाग में बैठ जाता है ना तो उसको निकालने में बहुत प्रॉब्लम होता है। इसीलिए फाउंडेशन जिस स्टूडेंट का बहुत स्ट्रांग होता है वो कभी भी उसको प्रॉब्लम नहीं होता है, मतलब वो स्टूडेंट हमेशा सक्सेसफुल होता है। जिसका बेसिक केमिस्ट्री पूछा जाता है हर स्टूडेंट से, कॉमर्स से भी पूछा जाएगा, जिसका बेसिक फिजिक्स क्लियर हो, जिसका बेसिक बायोलॉजी क्लियर हो, उसको पता हो कि यूट्रॉपिक और प्रोट्रॉपिक्स में क्या अंतर होता है, तो ये सब जो बेसिक चीजें जो हैं आपको पता होनी चाहिए। तो इसके लिए हम लोग फाउंडेशन बैच ला रहे हैं, शौर्य उसका नाम है, सीडीएस के लिए। देखिए साइंस के स्टूडेंट जो है ना, अभी जैसे 50 दिन बचा है, साइंस के स्टूडेंट साइंस में मेहनत कीजिए और साथ ही साथ रोज आर्ट्स पढ़ें। आर्ट्स के स्टूडेंट जो है आर्ट्स में 110% मार्क्स लाएंगे, थोड़ा बहुत साइंस पढ़ेंगे। लेकिन commerce students, I am telling you, थोड़ा सा ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि क्या होता है कॉमर्स में सिर्फ इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन आएंगे, इकोनॉमिक्स में current affairs आते हैं, वो अलग से क्वेश्चन बेसिक नहीं आते हैं, ठीक है। लेकिन साइंस और आर्ट्स वाले क्वेश्चन तो आएंगे ही, तो खासकर कॉमर्स स्टूडेंट को थोड़ा सा ज्यादा मेहनत करना है। जब आपको इतना लंबा चौड़ा सिलेबस मिले जिसमें आपको कुछ नहीं समझ में आए, तो कभी कभी गाइडेंस लेना और हेल्प लेना कोई बुरी बात नहीं होती है। तो वो गाइडेंस और हेल्प आपको इस बैच से मिलेगा। शौर्य बैच ये डेडिकेटेड बैच है सीडीएस के लिए। 24 तारीख से ये बैच शुरू हो चुका है, है ना। और history, geography, polity, economics, environment, वो सब हम और जिवेश सर कंप्लीट करवा देंगे। प्रिया मैम आप जानते हैं, she is a pro teacher in English. जो बच्चे ओटीए नहीं और ओटीए के साथ साथ आईएमए, नेवी और एयरफोर्स देना चाहते हैं, उनको मैथ्स भी बनाना पड़ेगा। 120 क्वेश्चन आएंगे आपको, 100 उसमें से मार्क्स रहेंगे मैथ्स के, वो भी बनाना है, लेकिन एलिमेंट्री मैथ्स है, ऐसा नहीं है कि बहुत आगे का है। हाँ, और यहाँ पे निहारिका मैम है जो आपको साइंस पढ़ाएंगी। तो यहाँ आप कोड यूज कर सकते हैं, Y332 code है। और शौर्य बैच सिर्फ 18, ये इतना पैसा लगेगा ही नहीं, 1999 का है ये, लेकिन अब ये सिर्फ 1839 में अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप Y332 code use करते हैं तो आपको ये 1839 में मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप कॉइन्स यूज करेंगे तो कॉइन्स में और पैसे आपके कम हो जाएंगे।
और अगर उसके बाद आपको और प्रिपरेशन करना है, जैसे कि CISF है, BSF है, तो इन चीज़ों का प्रिपरेशन करना है तो आप महापैक ले लीजिए, ताकि CDS के बाद आप सीधे दूसरे एग्जाम्स जैसे CAPF भी आने वाला है तो उसमें आप सीधे लग जाएंगे, ठीक है। और जो बच्चे FCAT के लिए हैं, अभी I am not telling कि आप ये सुपरसोनिक बैच यूज़ करें, लेकिन FCAT के लिए आपको एक्चुअली चाहिए एक टेस्ट पैक, ठीक है। तो आपको एक टेस्ट पैक लेना है और FCAT का प्रिपरेशन शुरू करना है। उसमें टोटल 10 मॉक टेस्ट हैं, तो 10 मॉक टेस्ट आप बनाइए, बिल्कुल 110% आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वो सिर्फ 275 रुपीज़ का है अगर आप ये कोड यूज़ करते हैं Y332। 1100 वो है 1199 का, लेकिन आप कोड यूज़ करेंगे तो 275 में आपको टेस्ट मिल जाएगा। इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स जो हैं, पेपर आउट करवा दें, ठीक है। Current affairs by Kirti Pandey Telegram group में जुड़िए, वहां पे पेपर आउट करके आपको मिल जाएगा। जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट है, देखिए आपका भी एग्जाम अब लाइन अप हो चुका है, ऐसा नहीं है कि अब एग्जाम में डिले है या सरकार रुक रही है, अब एग्जाम्स हो रहे हैं। तो एग्जाम्स जब हो रहे हैं तो DSSSB का एग्जाम है, UK का PCS का एग्जाम है, है ना। फिर एक सैनिटेशन का भी आया है, सैनिटेशन में इन्वायरमेंट के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पोल्यूशन वाला पूछा जाएगा, जैसे कि राजस्थान में पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड लिया था उसी टाइप का। फिर आपका RSMSSB भी आ चुका है। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ प्रिपरेशन शुरू करना है। मेरा मानना है कि इंजीनियरिंग स्टूडेंट को GK और हिंदी और मैथ्स, इस समय मैथ्स में तो नहीं होता लेकिन GK Hindi में प्रॉब्लम होता है। तो आप क्या करें ना, सेल्फ स्टडी में बस अपना ट्रेड जो है वो पढ़िए, बाकी जो भी पोर्शन है नॉन टेक का वो आप हम लोग के ऊपर छोड़ दीजिए। मतलब इंग्लिश, GK, Hindi, ये सब आप हम लोग के ऊपर छोड़ दीजिए, हम लोग आपको उसका प्रिपरेशन करवा देंगे। तो यहाँ आप आ जाइए बैचेस में, DSSSB का अलग से बैच है, लेकिन I think कि सिविल का महापैक, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स का महापैक और मैकेनिकल के बच्चों के लिए मैकेनिकल का महापैक ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि एग्जाम्स बहुत सारे हैं। सिर्फ DSSSB लेके क्या फ़ायदा जब फिर उसके बाद सीधे RSMSSB देना है। अप्रैल में आपका ये वाला एग्जाम है उत्तराखंड वाला, है ना। फिर आपका मई में है जयपुर राजस्थान वाला, फिर उसी बीच में आपका DSSSB भी है। तो इतने सारे जब एग्जाम्स हैं तो एक ऐसा पैक लेना चाहिए जहाँ पे आपको पूरा ही महापैक मिल जाए उसका, और उसके बाद आपको प्रिपरेशन करने में कोई दिक्कत ना हो। You want to take up a cup of coffee with me? अच्छा, तो ठीक है, आप जल्दी से एग्ज़ाम क्वालिफाई करें, है ना, जल्दी से एक अच्छे पोस्ट पे आएँ ताकि हम आपके ऑफिस में विजिट करने आएँ आपसे परमिशन लेके। बाहर कांस्टेबल खड़ा रहेगा, उससे परमिशन लेना पड़ता है अपॉइंटमेंट है कि नहीं, and then we will have a cup of coffee. Thank you for watching the show.
और ये सेशन को आप देख चुके हैं। CDS का क्लास है आज आपका, NDA का क्लास भी है आपका, और 2 बजे अगर आपको इंडियन ज्योग्राफी का हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना है तो आप आएंगे इंजीनियरिंग अड्डा पे, ठीक है। और CDS NDA आपको पता है कि आपको डिफेंस में मिल जाएगा। गाइस शौर्य बैच के लिए again I am telling you, ठीक है, Shaurya batch is a dream batch. Shaurya 2.0, Shaurya 2.0 में मैं हूँ, 1 में नहीं हूँ। तो यहाँ पे हर एक तरह का सपोर्ट, खासकर SSB का preparation, holistic approach, personality development, 15 officers like quality, सब चीज़ पे ध्यान दिया जा रहा है। तो आप लोग इसको बिल्कुल वैसा थे कि हम एक स्टूडेंट से बात कर रहे थे, वो एक गलती, मतलब एक गलत स्टेटमेंट मिला हमको, वो हम बताते हैं कि मैम हम ना इस बार एग्जाम दे के देखते हैं कि कैसा है, फिर अगले बार से देखेंगे। ये बहुत मतलब एकदम फेलियर स्टूडेंट का ये निशानी है, ये बहुत गलत चीज़ है। इसमें क्या होता है, ये हुआ है और हर किसी के साथ होता है। वो लोग सोचते हैं ना कि अरे यार ग्रेजुएट करेंगे ना तो यूपीएससी IAS का एग्जाम देके देखते हैं क्या होगा। क्या होगा, नहीं होगा, ऐसे थोड़ी होता है। इतने सारे लोग बैठे हैं, इतना सारा प्रिपरेशन करें, इतने सालों की मेहनत है, तो आपका क्यों होगा, नहीं हो सकता है। आप कभी भी एग्जाम के साथ ना, हम बोलते हैं ना हर चीज़ का रिस्पेक्ट करो तो वो आपका भी रिस्पेक्ट करेगा। एग्जाम का बहुत रिस्पेक्ट करिए, वो सोचिए कि यार वो एक लेवल पे एग्जाम है और आपका एक्चुअली आप फॉर्म भरने के लिए भी एलिजिबल नहीं है अगर आप उस लेवल का प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं। I am telling you that. और जिस दिन आपने फॉर्म भर दिया है और उसके बाद आप एकदम मतलब तन मन से नहीं लगे हैं तो आपको एग्जाम देने का हक भी नहीं है। इसीलिए क्या होता है कि फॉर्म भरते हैं मान लीजिए 100 लोग, तो एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट निकालते हैं 50, एग्जाम देने जाते हैं 25, होना तो वही 2 लोग का ही है। तो इसीलिए वो 2% में अगर आना है ना तो हर एक चीज़, हर एक टाइप का सैक्रिफाइस करना पड़ता है। और this is the reality. अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन को भी देखेंगे, आपको क्या लगता है नीरज चोपड़ा भी बाल बढ़ा के जो ऐसे घूम रहे हैं, उनके उस गोल्ड मेडल के पीछे उनके कितने सालों भर का मेहनत है, मतलब एकदम पसीना पसीना बहाना, तो वो आपको भी करना पड़ेगा अगर आपको उस पोजिशन पे जाना है। और these exams जो कि आपको सीधे ऑफिसर बना रहे हैं, मतलब इंसान बना रहे हैं प्रॉपर, इस सोसाइटी का क्रीमी लेयर बना रहे हैं, you will be on the top. उसके नीचे ही जब भी देखना होगा किसी को तो सिर झुका के देखना पड़ेगा, उठा के नहीं देखेंगे क्योंकि आपसे ऊपर कोई रहेगा नहीं। तो इस टाइप के पोजीशन के लिए आपको एक्चुअली बहुत मेहनत करना है। तो I think कि all the students will do so much of मेहनत and we are here to support you, to give you a clear good guidance, क्योंकि यहाँ पे जो भी पैनल के लोग हैं, जो भी टीचर्स हैं, वो एक्सपर्ट टीचर्स हैं, बहुत सारे स्टूडेंट के सक्सेस के पीछे उनका हाथ है। And I have also started in the Shaurya batch, तो आप लोग जल्दी से बैच में आए। I am a recommended candidate, ठीक है, CDS OTA। तो आप जल्दी से बैच में आए और Y332 code use करें, 78% का डिस्काउंट मिलेगा। और शौर्य बैच को बिल्कुल कल, जैसे कल हम लोगों ने परसों वसंत पंचमी मनाया है, तो आप लोग उसको एक अच्छा शुरुआत बोलते हैं ना, शुभ शुरुआत हो जाएगा आपका शौर्य 2.0। Thank you.